कंफ्यूजन हो रहा है ना, कौन सा प्लान लूं, जीवन उमंग या जीवन उत्सव? ये दोनों ही प्लान सेम से हैं, दोनों ही प्लान होल लाइफ प्लान हैं। इन दोनों ही प्लान्स में आपको पूरी जिंदगी रिटर्न मिलता है, वो भी गारंटीड। लेकिन ये कैसे पता चले कि आपका किसमें है फायदा? कंफ्यूजन में रहने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। आप इस वीडियो को पूरा देखिए, 100% आपका कंफ्यूजन दूर हो जाएगा कि आपको जीवन उमंग लेना चाहिए या जीवन उत्सव। बहुत ही आसानी से आप डिसीजन ले पाओगे, चाहे आप एलआईसी एजेंट हो या कोई भी जो इन दोनों में से कोई भी प्लान लेना चाहता है। ये दोनों के लिए परफेक्ट वीडियो होने वाला है। आपको ये पता होना चाहिए कि ये जो जीवन उत्सव प्लान है जो अभी रिसेंटली लॉन्च हुआ है 29 नवंबर 2023 को, और एलआईसी का जीवन उमंग 1 फरवरी 2020 से आपके लिए अवेलेबल है। इन दोनों में से कौन सा है बेस्ट, ये जानने के लिए मैं आपको वो बताऊंगा जो अभी तक किसी ने नहीं बताया होगा। शुरू करते हैं इसे एक एग्जाम्पल को लेकर। सबसे पहली चीज, दोनों ही प्लान में गारंटीड रिटर्न है। दूसरी चीज, दोनों ही प्लान्स में 100 साल की उम्र तक रिटर्न है। एलआईसी के जीवन उत्सव में 10% समय शॉर्ट का मिलता है और एलआईसी के जीवन उमंग में 8% समय शॉर्ट का मिलता है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि एक प्लान में 8% मिल रहा है और एक में 10%, तो हम तो ज्यादा वाले के साथ जाएंगे जिसमें 10% मिल रहा है। लेकिन नहीं दोस्तों, आप परसेंटेज के आधार पर सही डिसीजन नहीं ले सकते कि आपको किस प्लान के साथ जाना है। मैं आपको कुछ ऐसे पॉइंट्स बताने वाला हूं जिससे आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। देखते रहिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखिए दोस्तों, इसे ऐसे समझिए कि हम 1 लाख रुपए दोनों ही प्लान्स के लिए दे सकते हैं, तो दोनों ही प्लान्स में क्या डिफरेंस आएगा। इसमें हम प्रीमियम देने का टाइम सेम रखेंगे जिससे अच्छे से क्लियर हो कि आपका कहां है बेनिफिट। इसमें हम दोनों ही प्लान्स के लिए 15 साल का प्रीमियम पेइंग टर्म लेते हैं। अब इसमें एक छोटा सा डिफरेंस है दोस्तों, जीवन उत्सव प्लान के अंदर जो प्रीमियम पेइंग टर्म 15 साल है उसमें आपको 2 साल बाद से रिटर्न आना शुरू होगा। मतलब आप अगर 15 साल का प्रीमियम पेइंग टर्म लेते हैं तो उसमें 16 और 17 आपको कुछ नहीं देना होता और 18वें साल से रिटर्न आना शुरू होगा। अगर हम बात करें जीवन उमंग की, तो उसके अंदर 15 साल प्रीमियम देने के बाद अगले साल से यानी कि 16वें साल से ही रिटर्न आना शुरू हो जाएगा। सिर्फ एक यही छोटा सा अंतर है रिटर्न शुरू होने में इन दोनों ही प्लान्स के अंदर। एक में 18 साल से रिटर्न शुरू होगा और एक में 16वें साल से। देखो दोस्तों, पॉइंट टू पॉइंट बात करता तो बहुत सारे लोग समझ नहीं पाते, क्योंकि पॉइंट टू पॉइंट बात करने से अंदर की बात, जो सही बात होती है वो पता नहीं चल पाती, जिसकी वजह से डिसीजन लेने में गलती हो सकती है। और दोस्तों, कुछ लोगों के लिए ना जितना आसान करके बताओ ना उन्हें उतना ही अच्छा समझ आता है, इसलिए मैं थोड़ा सा डिटेल में बता रहा हूं। अगर आपको मेरे समझाने का तरीका अच्छा लगता है तो प्लीज कमेंट करके बताना जरूर, और ये भी कि आप कहां से इस वीडियो को देख रहे हैं। अब आप ये देखिए कि दोनों ही प्लान्स में एक एक लाख रुपए देने के बाद आपको कितना कितना रिटर्न मिल रहा है।
और इस रिटर्न्स के लिए मैंने यहाँ पर एज मानी है 30 साल। एलआईसी के जीवन उत्सव प्लान में एक लाख रुपए प्रीमियम देने के लिए जो सम एश्योर्ड होगा वो होगा 15 लाख, और 15 लाख का 10% आपको मिलेगा जो कि होगा एक लाख पचास हजार रुपए, और ये आपको पूरी जिंदगी मिलेगा गारंटेड। एलआईसी के जीवन उमंग प्लान की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर एक लाख रुपए प्रीमियम देने के लिए आपका जो सम एश्योर्ड बैठेगा वो होगा बारह लाख पचास हजार रुपए का, और यहाँ पर सम एश्योर्ड का 8% मिलता है। इसका मतलब बारह लाख पचास हजार रुपए का 8% अगर निकालेंगे तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न आएगा वो होगा एक लाख रुपए, और ये आपको पूरी जिंदगी मिलेगा गारंटेड। दोनों प्लान्स में एक एक लाख रुपए देने के बाद एक प्लान में डेढ़ लाख रुपए मिल रहे हैं और एक प्लान में एक लाख रुपए मिल रहे हैं। तो क्या करें अब, जिसमें ज्यादा मिल रहा है उसके साथ चले जाएं? नहीं दोस्तों, यहीं पर आपको एक बात समझनी है कि आपकी एक्चुअल जरूरत क्या है। इसके लिए आपको इन दोनों ही प्लान्स के डेथ बेनिफिट को भी समझना पड़ेगा, तभी आप सही डिसीजन ले पाओगे। जीवन उत्सव प्लान के अंदर पहले ही दिन से आपको ये गारंटेड पता होगा कि आपको क्या मिलना है डेथ के केस में। जब तक आप प्रीमियम दे रहे हैं, जब तक आपका जो कवर होगा वो होगा 15 लाख प्लस गारंटीड एडिशन, जो कि हर साल जनरेट होगा। और आफ्टर पीपीटी मतलब प्रीमियम देने का समय जैसे ही खत्म होगा, आपका गारंटीड डेथ का जो अमाउंट होगा वो होगा 24 लाख रुपए। उसके बाद वो बढ़ेगा नहीं, वो फिक्स्ड हो जाएगा हमेशा के लिए। जबकि एलआईसी के जीवन उमंग प्लान की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों पहले दिन से जो कवर शुरू होगा वो होगा बारह लाख पचास हजार रुपए से, और ये हर साल बढ़ेगा, इंक्रीज होगा जब तक आप जीवित हैं। मतलब यहां पर आपका वैसे 100 साल की उम्र तक, मतलब 100 साल की उम्र तक ये कवर बढ़ेगा ही बढ़ेगा। अगर पॉलिसी होल्डर की डेथ 60 साल की उम्र में हो जाती है तो लगभग नॉमिनी को 45 लाख रुपए डेथ क्लेम के मिल जाएंगे। जबकि जीवन उत्सव की बात करें तो वहां पर हमारे फिक्स्ड हैं 24 लाख रुपए। 70 की एज में डेथ होती है जीवन उमंग के अंदर तो यहाँ पर लगभग 70 लाख रुपए ही मिल रहे हैं, और 80 की एज में डेथ होती है तो यहाँ पर लगभग 80 लाख रुपए मिल रहे हैं डेथ पर नॉमिनी को। ऐसे ही पॉलिसी होल्डर जितना ज्यादा जिएगा, उसकी उम्र जितनी ज्यादा बढ़ेगी, इसका कवर भी उतना ही ज्यादा बढ़ता रहेगा। नॉमिनी के लिए एक अच्छा खासा अमाउंट इकट्ठा हो जाएगा। जबकि जीवन उत्सव प्लान की बात करें तो वहां पर 44 साल की उम्र के बाद कभी भी डेथ हो किसी भी उम्र में, उनको 24 लाख रुपए ही मिलेंगे। दोस्तों अब वो पॉइंट बताने जा रहा हूं जिससे आप क्लियर डिसीजन ले सकते हैं कि आपको कौन से प्लान को लेना है। दोस्तों अब आप सिर्फ इतना सोचिए, पॉलिसी लेने के बाद अगर आपको ज्यादा पैसा चाहिए और नॉमिनी को कम देना है तो आप जीवन उत्सव के साथ जा सकते हैं। और आप ये चाहते हैं कि मुझे कम मिल जाए लेकिन मेरी फैमिली को, मेरे नॉमिनी को ज्यादा अमाउंट मिल जाए, तो आप जीवन उमंग के साथ जा सकते हैं। सिंपल सी बात थी। अगर आप एलआईसी के इन दोनों ही प्लान, एलआईसी के जीवन उत्सव और एलआईसी के जीवन उमंग प्लान के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो मैंने इन दोनों ही प्लान्स के ऊपर डिटेल में वीडियो बनाया हुआ है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर आप चैनल को विजिट करके ढूंढ सकते हैं, जहां पर मैंने इन दोनों ही प्लान्स के सारे ऑप्शंस, उनके क्या-क्या बेनिफिट्स हैं, सब कुछ एग्जाम्पल के साथ बताया है। दोस्तों अभी भी आपका कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपका इंस्टेंट रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करूंगा। और इस वीडियो के जरिए अगर आपकी हेल्प हुई है तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लेना, जिससे आपको आगे आने वाली वीडियो मिल सके।